नमस्कार दर्शकों, आज की हमारी चर्चा का विषय है कि Scar Ectopic क्या होती है। अब बहुत सारे पेशेंट जो हैं, क्योंकि cesarean section का रेट बहुत बढ़ गया है, बहुत सारे पेशेंट्स के cesarean section के बाद प्रेगनेंसी होती है, तो cesarean section में एक स्कार लग जाता है, यानी कि uterus के अंदर एक स्कार लग जाता है। से पता लगता है कि Scar Ectopic जो है वो cesarean section का जो पुराना स्कार है उसके अंदर अगर प्रेगनेंसी जम जाए तो उसको Scar Ectopic बोलते हैं। अब जो स्कार है वह एक Caesarean, दो Caesarean, तीन Caesarean, ऐसे भी Caesarean, तीन Caesarean के बाद भी पेशेंट्स जो हैं वो आते हैं प्रेगनेंसी लेकर, नेचुरल भी और आईवीएफ से भी, जिसके बीच में प्रेगनेंसी जो है वह जम सकती। अब स्कार में प्रेगनेंसी जो है वो क्यों जम जाती है? क्योंकि वहाँ पे कुछ रॉ एरिया होता है, यानी कच्चा एरिया होता है, जिसमें एम्ब्रियो को एक ज़्यादा अच्छी जगह मिलती है बैठने के लिए। अब आईवीएफ में भी Scar Ectopic होने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रहती है, जैसे ही नेचुरल प्रेगनेंसी में रहती है वैसे ही आईवीएफ में रहती है। तो जो पेशेंट्स हैं जिनके मान लीजिए previous two caesarean section, three caesarean section है, तो उनको हम आईवीएफ करने से पहले तो डिस्करेज करते हैं कि आपके तीन Caesarean हो गए या दो Caesarean हो गए, अब आपको और प्रेगनेंसी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपके एक तो Scar Ectopic का रिस्क है, दूसरा आपकी जान को खतरा है अगर आप बार बार Caesarean कराते हैं। तो कुछ पेशेंट्स को जो सरकारी अस्पतालों में Caesarean होते हैं उनमें डॉक्टर समझा के उनकी कई बार ट्यूबें भी बंद कर देते हैं, मगर पेशेंट बंद ट्यूबों के बाद भी फिर से आ जाते हैं कि नहीं हमने अभी भी और बेबी लेना है, हमारे पास लड़की है, हमें लड़का चाहिए, या किसी भी कारणवश पेशेंट्स आ जाते हैं। तो एक तो हम इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहते हैं कि शुरू शुरू में पेशेंट्स कहते हैं कि आप अच्छे से चेक कर लीजिए, अगर आपको पता चलता है कि हम हम ठीक नहीं हैं या हम फिट नहीं हैं तो आप मत करिए। तो ये जो है कोई भी डॉक्टर देख के नहीं बता सकता कि क्या इस पेशेंट की Scar Ectopic की क्या संभावना है, या क्या ये पेशेंट की अगर स्कार में प्रेगनेंसी हो जाएगी या वैसे ये पेशेंट प्रेग्नेंट हो जाएगा तो ये इसकी जान को कितना खतरा है। जो प्रीवियस टू Caesarean, थ्री Caesarean है, शुरू में वो पेशेंट नॉर्मल पेशेंट की तरह ही प्रेग्नेंट होते हैं, मगर बाद में क्या होता है कि जब जब प्रेगनेंसी बढ़ती जाती है, जो कच्चा एरिया है वो और फटता जाता है, तब धीरे धीरे बाद में जाकर जो है जान को खतरा पड़ता है। और ऐसा कच्चा एरिया जो है इसमें प्रेगनेंसी के टिकने की भी संभावना ज़्यादा है और रिस्क भी रहता है। अब Scar Ectopic जो है वो अगर मान लीजिए किसी पेशेंट की हो गई है तो इसमें जो है कैसे आगे बढ़ा जाए, आगे क्या किया जाए। अगर मान लीजिए किसी पेशेंट की स्कार में ectopic हो गई है या स्कार जो प्रीवियस Caesarean था उसके बीच में प्रेगनेंसी जम गई है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है डायग्नोसिस, यानी कि बहुत जल्दी जल्दी ये पता लगा लिया जाए कि ये पेशेंट की स्कार में मतलब प्रेगनेंसी जो है वह गलत जगह चिपक गई है या स्कार में चिपक गई है। अब जो है पेशेंट्स हमारे से ज़्यादातर पूछते हैं कि मैम जो एम्ब्रियो है वो तो आपने ऊपर रखे थे, तो एम्ब्रियो जो है वो ऐसे खाली एम्ब्रियो नहीं रखे जाते, एम्ब्रियो के साथ मीडियम भी रखा जाता है और मीडिया जो है उसमें एम्ब्रियो स्विम करता रहता है और इधर उधर घूमता रहता है और जहाँ पे उसको अच्छी जगह मिलती है वहाँ पे जाके वो चिपक जाता है।
तो एम्ब्रियो जो है वो घूमते घूमते कई बार स्कार में जाके भी चिपक जाता है और इस चीज़ की संभावना बिल्कुल रहती है। पहला तो ये है कि क्यों हो गई, उसका रीज़न है कि एम्ब्रियो घूमते रहते हैं, कहीं पे भी जाके चिपक जाते हैं। इवन व्हेन हम जो है एम्ब्रियो ट्रांसफ़र हाई करते हैं, फंडस में करते हैं, फिर भी जो एम्ब्रियोज जो हैं वो घूमते रहते हैं और स्कार में जाके चिपक सकते हैं। दूसरा जो आईवीएफ प्रेगनेंसी में अगर Scar Ectopic होती है तो बहुत जल्दी पता चल जाता है, क्योंकि आईवीएफ में ज़्यादा स्कैन होते हैं, जल्दी स्कैन होते हैं। जो नेचुरल प्रेगनेंसी है उसमें थोड़ा डिले भी हो सकता है। अब इसमें देखने वाली बात ये है कि प्रेगनेंसी जो स्कार में जम गई है वो छोटी है या बड़ी हो चुकी है, उसमें धड़कन है या नहीं है। और इस प्रेगनेंसी में जो जानलेवा बात ये है कि ऐसी प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो सकती है, यानी कि बहुत तेज़ ब्लीडिंग होती है, क्योंकि ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसमें इतनी मसल नहीं होती और इसमें ब्लीडिंग रोकने के मैकेनिज्म नहीं होते। जो ऊपर वाली, जो यूट्रस का ऊपर वाला हिस्सा होता है उसमें बहुत ज़्यादा मस्कुलेचर रहता है और वो अपने आप ही ब्लीडिंग बंद कर देता है एक तरह से उसको टाइट करके। वेयर जो नीचे वाला हिस्सा है वहाँ पे मसल कम होती है और वहाँ पे ब्लीडिंग ज़्यादा होने की संभावना रहती है। तो Scar Ectopic जो है उसकी जो है एक बहुत ही अच्छे स्पेशलिस्ट के पास Treatment होनी चाहिए। जो डॉक्टर है वह देख के बता सकते हैं कि क्या ये सुई के साथ ectopic को ख़त्म किया जा सकता है, या ये पेशेंट को टीका लगा के ectopic को ख़त्म किया जा सकता है, या फिर इसमें फाइनली सर्जरी की जा सकती है, यानी कि दूरबीन का ऑपरेशन करना पड़ सकता है। अगर नीचे से सिंपल सफाई कर दी जाए और स्कार में प्रेगनेंसी हो तो बहुत टोरेंशियल यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़ ब्लीडिंग हो सकती है। इस करके इसको छोटे अस्पतालों में या फिर जो है जहाँ पे ब्लड की सुविधा नहीं है वैसी जगहों पे सफाई करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, ये जानलेवा हो सकती है। वेयर एज अगर इसको अंडर विजन या प्रॉपरली किया जाए तो ऐसे पेशेंट्स जो हैं वो सर्वाइव कर सकते हैं। अब किसी पेशेंट की ऑलरेडी अगर मान लीजिए हिस्ट्री है कि उसके पहले Scar Ectopic हुई है तो उसकी Scar Ectopic होने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसे पेशेंट्स को भी हम डिस्करेज करते हैं कि आप आईवीएफ Treatment या और Treatment ना करिए, क्योंकि आपके ऑलरेडी एक बार स्कार में प्रेगनेंसी हुई है, आपका स्कार कच्चा एरिया और आपको दोबारा दोबारा इस रीजन में प्रेगनेंसी होने की संभावना है। अब जो आईवीएफ है उसमें जो है हर चीज़ से, हर तरीके से हम ये देखते हैं कि पेशेंट की जो लाइफ है वह सेफ रहनी चाहिए। बच्चे जो हैं वो दूसरी जान है, पहली जान जो है वो बच्चे की माँ है और उसकी जान जो है वह हिफाजत से रहनी चाहिए, तभी और बच्चे बनाने का फ़ायदा है। तो ऐसे पेशेंट्स को हम डिस्करेज करते हैं कि आप और प्रेगनेंसी के चक्कर में ना पड़ें, आप जो है जो ऑलरेडी आपके पास बच्चे हैं उनको संभालें। अब कुछ पेशेंट्स की ज़्यादा मजबूरी होती है, एक भी लाइफ चाइल्ड नहीं होता और प्रीवियस मल्टीपल सिजेरियंस होते हैं, ऐसे पेशेंट में भी प्रेगनेंसी जो है उसके लिए हम या तो अडॉप्शन के लिए बोलते हैं या फिर ऐसे पेशेंट्स जो अगर फिर भी चाहते हैं कि वे आगे प्रेगनेंसी लेकर जाएं या बार बार इलाज कराएं तो फिर उनको जो है अच्छे सेंटर में एक अच्छे Fertility कंसल्टेंट की देखरेख में रहना चाहिए, क्योंकि ये एक तरह की हाई रिस्क प्रेगनेंसी है। तो Scar Ectopic वीडियो के फाइनली हम यही कहना चाहते हैं कि अगर प्रीवियस Caesarean के स्कार में प्रेगनेंसी बैठ जाए तो उसको Scar Ectopic बोलते हैं और इसको जो है एक अच्छे सेंटर में एक अच्छे Fertility कंसल्टेंट की देखरेख में ही आगे मैनेज करना चाहिए। और अगर आपको इस टॉपिक पे और क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।